आदरणी बिद्ध्याले के प्रवंधत महोदे परम्शम्मानी इस बिद्ध्याले को संजूने वाले बिद्ध्वान ध्यापक्गन बंधू आज हम लोग शरपल्ली डाक्टर आधाकृष्टन के जन्मदिवस को सिच्छक दिवस के रूप में मना रहे हैं एमान उभाओ उन्नीश्वी सदी में अठारा सो अठासी में तमिलनाट के एक गाउं में पैदा हुए था कि पिता माता का नाम भी निकला आज पेपर में है पैदा होने के बाद इनकी सुरुआती सिख्षा गाउं के ही स्कूल में हुई बाद में तमाम शारे बाहरी विद्यालों में पढ़े और पढ़ने के बाद अभी आप पन्नलाल जी ने बताया कौशे हिंदु भी श्विद्याले के वाइस्चानसलर भी हुए थे श्वतंत्रता के पहले इन्होंने भारत माता की बड़ी शेवा किया सेवा के साथ साथ इनको एमबेश्डर भी बनाया गया थे और एमबेश्डर के बाद निश्ववासत में भारत का दूतीर आश्ट्रपती इनको बनाया गया थे जब ए सिच्छक थे बच्चे इनको बहुत प्यारे थे और बच्चों को ए बहुत प्यारे थे इसी च्छक दियस मनाया क्यों गया बना कहां से बच्चों ने कहा सराज आपका बर्थडे है चात्रों ने कहा हम आपका बर्थडे आज मनाएंगे 65 से मनाया जाने लगा है तो सरपल्ली डाक्टर राधा क्रिश्टन ने कहा देखो इदि आपनों को मनाना है तो मेरे बर्थडे को मत मनाएंगे मेरे बर्थडे को टीचर्स डे के रूप में मनाएंगे क्योंकि सबसे पहले हम एक अध्यापक है तब ही से 5 सितंबर टीचर्स डे के रूप में मनाया जाने लगा बात में 1967 तक आप क्या कहते हैं वो प्रिश्टन थे भारत के और 1975 में आपने आखिरी सांस लिये डाक्टर राधा क्रिश्टन ही परम देन हैं जो आज ओमेंस की स्थिती इस्तियों की स्थिती महिलाओं की स्थिती इंडिया में जो आज समाज लेबल पर आ रही है इसका नारा लगाने वाले सबसे पहले डाक्टर राधा क्रिश्टन ही है हमारे अंग्रेजी में एक लेशन पढ़ा जाता है ओमेंस इजूकेशन उन्होंने साप साप रिखा है गीवस गुड़ मदर्श गुड़ ओमेंस हमें आप अच्छी माताओं को दो अच्छी महिलाओं को दे दीजी आप भी शेल में गुड़ नेशन हम अच्छा रास्त निर्मार करेंगे कितना फंडामेंटल ठिंकिंग ठिंकिंग जमीनी सोच कितनी थी जब तक घर में महिलाएं सिच्छित नहीं होगी क्योंकि हम आप पढ़ाते हैं कि बच्चों के सरप्रथम टीचर कौन है मातापिता अगर वो बच्चों के सामने गाली बखेंगे तो बच्चों ऐसे निकल जाते हैं आला बाला बोलेंगे गिर से आसूई डा मार पीट उसी परिवेश में बच्चे पलेंगे लेकिन जहां महिलाएं जागरूख हैं अपने बच्चों के सामने कभी भी अमानवी कृत नहीं करेंगे हो जिससे मानवता का पाठ घर से ही बच्चे पढ़कर के आगे निकलते हैं इसमें बहुत सायोगिन करा राइटर भी थे राइटर ही नहीं थे उच्चकोट के फिलासपर थे दारसनी थे इनके दर्शन की फिलासपी की पुस्तकें आज बिदेशों में भी चलती हैं बड़ी उच्चकोट के फिलासपर थे अब आद देखिए तो साय सेना में भी महिला जा रही है असेंबली में महिला हैं प्रधान महिला हैं टीचर्स महिलाएं हैं पुलिस महिलाएं हैं पहले कहीं देखने को मिलता था है नहीं मिलता है तो इनको आज इस स्टेटर्स पर पहुँचाने का मुख खिसरे आपका रहा है तो ऐसे पावन दिवश पर उनके वर्थले पर उनके जन्म दिन पर हम इस संस्था की तरफ से उनको बहुत बहुत नमन करते हुए उनसे तमाम सारी सिक्षा को प्राप्ट करते हैं दूसरी बात आज इस सवसर पर बहुत दिन बाद आप लोगों से मुलाकाद भी हो गई के वल दो बात देखिए हम आप स्कूल कालेज ही नहीं भारत ही नहीं बिश बिशम परिस्थितिती में चल रहा है अभी हमको हमारी दो चार बहुत जिम्मेदार टीचर गायर नजर आए तो मैं सोच रहा था मुझको राम चिर्ट मानस की एक चौपाई नजर आई आपत काल पर रखिये चारी धीरज धरम पुत्र अरु नारी मित्र नारी मित्र है धीर धरम मित्रार नारी मैं भी जानता हूं कि इस बिध्याले की कमाई से आपका परिवार नहीं चलता है इसको मैं भी धुर जानता हूँ एक संस्था का सम्मान है संस्था को आप सम्मान देते हैं समाज को आप सम्मान देते हैं और आपकी बहुत बड़ी उदारता है कि आप इतने छोटे वेतन में समाज के बच्चों को आकर के शिख्षा दे रहे हैं इसकूर में प्रवेस्ट करने के पहले आपको एक सर दिखाई पड़ता होगा सेवा त्याक अगर सेवा और त्याक को निकाल दिया जाए आज ओ टीचर जो असी हजार वाले एक लाख वाले हैं सर नीचे करके चलते हैं लेकिन हम आप सर उपर करके चलते हैं क्यांकि उनके पास असी हजार एक लाख वालों के पास बच्चे नहीं है हमारे आपके पास बच्चे है यहाँ पी एक बाह के इंदर रस्था पकाया था उसकी मेंटल्टी हमको क्या काइट करो सेंटर नहीं तो यहाँ की लड़किया पास हो जाएंगी तो बित्वीनी स्कूल में ज़्यादा पढ़ेंगी हमारे एड़ेट में कम पढ़ेंगी मिस्तरा जी उसकी मेंटल्टी थी है आप लोग भाग पाए हो इस सित्य थी उसकी बहुत डाटा जाता था वह आप समझे लिए बहुत डाटा जाता था अगर कोई उस अध्यापक होता तो छोड़ चाण चल देता यह हमरा एक खिलाप वह कम प्लेन कर देता हो लेकिन कुछ नहीं हो बिल्कुल बेशर्म थे उनको आज आना चाहिए था उन माश्टरों को सुचना हमारे खिलाब से सब को दी गई है हमारे तमाम सारे टीचर वेतन नहीं पा रहे हैं जो जिससे काम ले भी लें उनको भी हम किसी तरह से आधा तीहा देकर काम करा रहे हैं सब लोगों पस्ती तो इसकोल की स्थिती भी जान ले वन टू एर्थ ब्लाक एक से आध तक यहां बाबू लोग भी बैटे हुए हैं जो यहां रोज आफिस देख रहे हुए सब बैठे हैं एक से आध तक कोई मतलब नहीं इसकोल बिल्कुल सील है न कोई अडिमीशन और न कोई निसकासन कहां गए पता नहीं है लगबग सव लड़कों से ज़्यादा जो आठ पास हुए हैं उनका भी अता पता नहीं है सब के मार्क सीट में उनने सो बकाया लिखा रखा हुआ है नव की शंख्या हमारी हर साल से भी दो सो पीछे है दा सो बारा तो ठीक है वो तो पिछली कमाई है हम लोगी एलेबंद क्लास अभी हम सो पीछे है लेकिन देदर उसको हम कवर कर लें उसमें ज़्यादा दिकत नहीं बंदूर जो ग्यारा और नौ के लड़के आभी रहे है उनकी स्थिती क्या है उनके पास पान सो की एक नोट है वही रेइस्ट्रेशन फीछ है और वही उनके इस्कूल की फीछ है पैसा नहीं किशी के पास हम केवल चार महिने की फीछ ले रहे थे अप्रेल मैं जो जुलाई कच्छा दस और बारा से प्लस इग्जामनेशन फीछ सुरू में काईट टाइट के लिए मैं देखा कि जब कोई आ नहीं रहा है उनके डाउन कर दिया कम सकम अभी बारा और दस को मिलाकर लगभग धाईस लड़के बाकी है उनका पता नहीं डेट समाप्त हो गए जो आतें भी हैं वही पांसो वाली लेकर अग उसमें इस्तिती किया है उनकी पांसो वाली में कि उनकी नव की सब पढ़िये ग्यारा में फीस नहीं दिये ऐसी परिस्तिती है लेकिन उत्सा संपन्नमदीर्ग शूत्रम क्रिया विधिग्यम व्यशनेश्वशक्तम सूरम कृतग्यम द्रड़ सवरदंच लक्षमी स्वरमयात निवाश है तो हम लोग मनोबल डाउन नहीं किये क्यों एतो मैं इस स्कूल की बात बताया अगर और सुराओं तहसील में आप पता लगाएंगे तो शायद कुछ ऐसे ही स्कूल है 50% जहां इकाई में एडिमीशन हुआ है दाई नहीं इकाई में हम चवथे सतक में नैंट में चल रहे हैं नैंट क्लास में हम चवथे सतक में चल रहे हैं बारा दस के लड़के भी बस वही काम चलाओं फीश अपना दिये हमने भी कहा कि सम्थिगी इस बेटर दन नथिंग कमसमें ए तो मालूम रहे कि हाँ पढ़ेंगे आगे इनकी फिस्टिमा किये जाएगे पैंटिस बच्चों का नाम कर गाड़ दिया गया दस से और बाराश आगे सिती बन रही कि स्कूल चलेगा बन रही है आगे अब हलत सरकारिम की भी गड़ बढ़ है 21 सितंबर से कुछ सम्हावना है लेकिन पहली होते होते खोल देंगे 9-10-11-12 बन नहीं रखे ओ ध्यापक जो उदास हैं नहीं आया हैं उनको भी मेरा संदेश है कि उनको घबडाना नहीं चाहिए इसकूल खुलने दें इसकूल चलाया जाएगा जो भी यो फीस फाकड़ा आपना असूल पाएंगे सब उनका है मैं कोई हिसाब उनसे नहीं लूँ पूरा सेसन हम उनको सुपूरत कर देंगे भाई जब बिशम परिस्टिती है उस बिशम में हम कर क्या सकते हैं पतावते हैं यहां भी 6-7-8 बिलकुल छोण दिये टोटल छोण दिये कोई मतलबे नहीं हमारे यहां जो कच्छा पांस हुए हैं लड़के उच्छा में अड्मिशन नहीं लिए हैं 30 से 35 हैसे अड्मिशन 6 क्लास में हुए हैं 9 बाहरी लड़के काफी आये हैं बाहरी लड़के था हमारे ख्याल से 1.500 सात्र बाहरी आ चुके हैं लग भग 11 में बाहरी शात्र आये हैं तो फिर भी हम तहसील में ही नहीं जिला में आ गए हैं ऐसी बात नहीं है 10 और 12 ठीक है उसमें कहीं कोई कमी है नहीं ट्रजरी उजरी भी कल जमा कर दी गई लेकिन इतने फीस आई है कि हाँ हैं पढ़ रहे हैं हम छोड़ेंगे नहीं हैं पढ़ेंगे आगे इस उम्मीद से मैंने उनके जो भी दिये हैं 200, 400, 600 ले लिये हैं कि हाँ इनका नाम काटा नहीं जाना है जो हमारे ठीचर उपस्थित हैं यहाँ पर आप इसे निवेदन करेंगे कि आप होपलेश्बत होगे आपको हम बेतन देंगे आज नहीं कल तुमाएं कहां जाएंगे लड़के इस सेसन में अगर हम कहीं पिषड़ गए तो अगले सेसन में सरकार और टाइट होकर स्कूल चलवाएगी हम आपका इंक्रिमेंट लगाकर इस कावज में बेतन देंगे जो नहीं बेतन पा रहे हैं उनको भी लेकिन आपको उसमा हमारे साथ तो रही है जो बंधु आज नहीं आए और सबसे हमको कश्ट है प्राइमरी के हेड सिराम प्रताप मौरिया जी प्राइमरी रहाग में उसम से ज़्यादा बेतन पाते है पांस सितंबर नहीं था उनको ये मालूम भी होगा कि हम बीमार है तो सम्हारी हाल चाल लेने तो उनको आना चाहिए था लेकि ओ गायव हो गए सब के सामने शमस्ता है हमारे यहाँ अपने यहाँ भी मिस्तरा जी बैटे हैं बेतन नहीं मिल रहा है दुबे जी बैटे हैं उजा जी बैटे हैं मिस्रा जी है ठाकुर साथ बेतन नहीं मिल रहा है लेकिन अब ऐसी बाग नहीं है कि कि वड़ हमारे बेतन से कोई जीने वाले है काम चला रहे हैं अगर इस आफ़त में आप साथ रहेंगे तो आगे तो समय आएगा ही कभी पतजड़ है तो कभी बशन्त भी होगा इसलिए आपको निरास उदास नहीं होना चाहिए हम मूर बिया सहित उसको अदा करेंगे आप परेशानिस के लिमत होईए आइ स्कूल खुलने चल रहा है अक्टूबर नहीं खुल ही जाएगा और पूरे धैर के साथ पूरी उम्मीद के साथ देख रहे हैं तबाम सारे स्कूल को सब लट पटा गए है सब लट पटा है हुए हैंसी बात नहीं है तो आप लट पटा यहीं मत चिंतात हमको उनकी उनकी जो बाहरी टीचर है पीजय जी हैं आप हैं, BLD बैटे हो लोग बिचारे बाहरी टीचर हैं, पाठक गी हैं, यह सब तो घर छोण करके यहां ठीके हुए हैं, अगर स्कूल लगातार बंद हो गया, इंगो कुछ ने मिला तो बोजन भी करना है, अब आसी सिंग की बात छोणिए बाई, उन तो जिधर देखें, उ तो इनको भी देखना है, बाहरी हमारा अपर घर है यहां पर, डाल चावल तो नहीं लेना है, इनको तो रोटी और चावल और इंधन की भी उस्था करनी है, तो we should not be hopeless, हम लोगों को निरास नहीं होना चाहिए, स्कूल खुलने पर पहले से ज़्यादा अच्छे जज़बे में स्कूल चलाया जाएगा, समझी नहीं, चार-च्छे महीने, जैसे होगा ठेला जाएगा, उसके बाद फिर पिछले समय से अच्छा बेतन दे करके, वही अपकी सरकार ने रोंग दिया फीसमत बढ़ाओ, हम और कुछ नहीं लेकिन सिच्छक दिवस के उपलक्ष में, आप लोगों को स्वती की किरपा पात्रा जो है लेखनी, एक एक लेखनी आप लोगों को हम देंगे, और इसको आप लोग बहुत बड़ा उपहार समझ कर स्विकार करेंगे, उसके बाद जल जल पान की वे उस्ता जल पान करेंगे, फिर हम लोग आपस पर बाद करते रहेंगे, जै हिंद, जै भारत!